गोपालगंज, ये नाम सुनते ही आप समझ गए होंगे अजीबोगरीब खबरों की नई कड़ी। बिहार का गोपालगंज, जहां से अजीबोगरीब घटनाएं अक्सर आती रहती हैं। हर कुछ दिनों के अंतराल में गोपालगंज खुद को सुर्खियों में ले ही आता है। अब देखिए, गोपालगंज से ही एक और खबर आई है, जहां एक औरत को डायन समझकर खूब पीटा गया। ना ही केवल उस औरत को पीटा गया, बल्कि उसके पति समेत उसके बच्चे की भी खूब पिटाई की गई। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बिहार का अनोखा जिला गोपालगंज, यहाँ से अक्सर कुछ न कुछ हैरान करने वाली खबरें आती रहती है। कुछ खबरों को जानकर आपको हंसी आ जाएगी तो कुछ खबरें आपको हैरान करेगी। लेकिन आज जो खबर आई है ये मानव जीवन को शर्मसार करती है। दरअसल गोपालगंज में शुक्रवार को गांव के एक दबंग व्यक्ति ने एक महिला को डायन समझकर खूब पीटा। उस व्यक्ति ने केवल महिला को ही नहीं बल्कि उसके पति की भी खूब पिटाई की और साथ में उसके छोटे बच्चे को भी खूब मारा। अब आप सोचिए उस निर्दयी दबंग ग्रामीण की हिम्मत, जिसने एक बेबुनियाद आरोप की वजह से एक महिला की जमकर पिटाई कर दी। साथ ही साथ उसके बच्चे और पति को भी बेरहमों की तरह मारा और पूरा गांव बेजुबान मूरत की तरह देखता रह गया। सभी लोग बस इस दृश्य को देखते रहे, किसी ने इस महिला और उसके परिवार को बचाने की कोशिश नहीं की। जब आप इस घटना को अच्छी तरह समझेंगे तो आप भी कहेंगे कि कैसा बेवकूफ़ इंसान है, इतनी छोटी सी बात पर महिला को डायन समझ लिया और बेरहमों की तरह पीटा। दरअसल ये मामला गोपालगंज के फुलवरिया गांव का है, जहां राजकुमार शाह का आठ साल का बेटा अभिरंजन कुमार घर के बाहर खेल रहा था और खेलते खेलते वह गिर गया, जिस वजह से उसे चोटें भी आई। जिसके बाद आठ साल का अभिरंजन रोते हुए अपने घर गया और अपने पापा राजकुमार शाह को सारी बातें बताई कि वह घर के बाहर खेल रहा था और खेलते खेलते गिर पड़ा, जिस वजह से उसे चोटें आई हैं। ये बातें सुनकर अभिरंजन का पिता राजकुमार शाह अपने पड़ोस की महिला पार्वती देवी पर आरोप लगाने लगा कि पार्वती देवी डायन है और उसने काला जादू कर दिया है, जिस वजह से मेरा बेटा खेलते खेलते गिर गया। जिसके बाद राजकुमार शाह पार्वती देवी के घर जाकर पार्वती देवी सहित उसके पति और बच्चे की खूब पिटाई करता है। उसने कहा कि पार्वती देवी डायन है, उसके कारण ही अभिरंजन को चोटें आई है। जिसके बाद पार्वती देवी, उसका पति और बेटा गंभीर रूप से घायल हो गए। पार्वती देवी ने कहा कि इससे पहले भी कई बार राजकुमार शाह के लड़के को बुखार आया था, तब भी राजकुमार शाह ने पार्वती देवी पर ही आरोप लगाए थे। वो कहती है, जब भी कोई बीमार पड़ता है तो इसका सीधा आरोप पार्वती देवी पर ही लगा दिया जाता है। कहते हैं कि पार्वती के द्वारा की गई काले जादू की वजह से ही आसपास के लोग बीमार हो जाते हैं या उनके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है। घटना के बाद स्थानीय लोगों ने पार्वती देवी सहित उसके बेटे और पति यानी तीन जख्मी लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया है, जहां पति पत्नी को गंभीर रूप से चोटें आई है और उनकी स्थिति काफी नाजुक है। घटना के बारे में ग्रामीणों ने बताया कि राजकुमार शाह का आठ साल का बेटा अभिरंजन कुमार खेलते खेलते गिर गया था, जिस वजह से उसे चोटें आई थी। ऐसे में परिजनों ने अपने पड़ोस पर डायन का आरोप लगाकर उसकी पिटाई कर दी। घटना के बाद पुलिस जांच में जुटी है। इस घटना में फुलवरिया गांव निवासी अंजनी शाह, उसकी पत्नी पार्वती देवी और बेटा हिमांशु कुमार गंभीर रूप से घायल हुए हैं। बाकी ये गोपालगंज की खबर है, बाकी खबरों से बिल्कुल अलग, और इसको लेकर आप जो भी सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा और आगे की खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।